Hello guys, welcome back to my channel, it's Arpan. So अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ पहले जाकर सब्सक्राइब कर लें। सो चलो करें स्टार्ट आज की video. So today I am doing a clay art work on this mdf board. ये बहुत ही mini mdf board है जिसके ऊपर आज हम क्ले वर्क करेंगे एंड यूज़ करेंगे अपनी फेवरेट mouldit clay का। सो, चलो करें स्टार्ट आज की ये video because I am super duper excited. So आज ये होगा कुछ फ्लोरल वर्क, सो इसलिए मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। तो पहले हम clay art work करने से पहले इसके ऊपर अप्लाई करेंगे colour, base colour, so that कि हम ईजिली उसके बाद हम अपनी जो फ्लावर्स वगैरह बनाएंगे उसको कंप्लीट कर सके, because बाद में अगर हम बेस कलर करेंगे तो बहुत डिफ़िकल्टी आती है। सो इसलिए मैंने पहले ही बेस कलर कर लिया है एंड then इसके ऊपर हम स्टार्ट करेंगे अपना clay art work. तो ये हमारा, अ, बेस कलर हो गया है रेडी एंड बेस हमारा परफेक्ट रेडी हो गया है। सो अब बारी आ गई है हमारी mouldit clay को यूज़ करने की एंड बनाने की बहुत ही क्यूट क्यूट प्यारे प्यारे फ्लावर्स। सो जल्दी से मैं अपनी mouldit clay ले लेती हूँ एंड इन दोनों कंपोनेंट्स को इक्वली हमें यूज़ करना होता है, because कई बार अगर हम किसी भी कंपोनेंट को हाफ यूज थोड़ा यूज़ कर लेते हैं तो वो ईजिली हार्ड नहीं होता बाद में। सो हमें इक्वल लेना होता है पो-, पोर्शन दोनों में। सो जल्दी से यहाँ पर मैं अब स्टार्ट कर दिया है फ्लावर्स बनाने एंड यूज़ किया है टैल्कम पाउडर सो that कि हम ईजिली इसे बना सकें एंड ये क्ले हमारे हाथों में स्टिक ना हो। सो यहाँ पर मैंने स्टार्ट कर दिया है फ्लावर्स बनाने। तो यहाँ पर मैं पहले एक एक करके इन पेटल्स को बनाऊंगी एंड then उसके बाद इसको हम स्टिक करेंगे and by using the Fevicol. तो जल्दी से मैं अपने सारे फ्लावर्स बना लेती हूँ एंड then उसके बाद बारी आएगी मेरे फेवरेट एंड हम सबके फेवरेट पार्ट की and that is the colouring. So जल्दी से मैं अपना clay art work complete करती हूँ एंड then उसके बाद स्टार्ट करेंगे अपना नेक्स्ट पार्ट।
सो, मैंने अपनी इस Clay art को और ब्यूटीफुल बनाने के लिए बहुत सारी डिटेलिंग्स ऐड की है, जैसे कि बहुत सारे फूल पत्ते एंड ये सब छोटे छोटे फ्लावर्स हैं, जैसे ये सब चीज़ें मैंने इंक्लूड की हैं। एंड डिटेलिंग के लिए मेरे पास कोई टूल नहीं था मोल्डेड क्ले वाला, सो यहाँ पर मेरे पास सुपर क्ले वाले ही टूल थे, सो उनको यूज़ किया है एंड उससे मैंने डिटेलिंग ऐड कर दी है। एंड अगर आपको ये रिक्रिएट करना हो तो बहुत ही ईजी एंड सिंपल प्रोसेस है एंड अगर आपने रिक्रिएट करनी हो तो इजीली आपसे रिक्रिएट हो जाएगी। सो जल्दी से मैं यहाँ पर ढेर सारे फूल पत्ते बना दिए हैं एंड ये हमारा क्ले वर्क बनकर हो गया है ready. And once this part is completed, now it's time to apply colours, तो जो कि मेरा फेवरेट पार्ट है। सो जल्दी से हम स्टार्ट करेंगे इन फ्लावर्स को कलर करना। तो यहाँ पर मैंने स्टार्ट कर दिया है पिंक कलर से, क्योंकि पिंक से मुझे बहुत ढेर सारा प्यार है। सो इसलिए बहुत सारे पिंक कलर्स के आज हम फ्लावर्स बनाएंगे एंड बहुत सारी कलरफुल ये हमारी आज की ये पेंटिंग होगी, ये Clay art वर्क होगा एंड ये बहुत ही ब्यूटीफुल होने वाली है। एंड अगर आप चाहें तो आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग कलर्स यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि मेरा तो पिंक फेवरेट है, सो इसलिए मैंने तो पिंक यूज़ किया। सो जल्दी से मैं इन फ्लावर्स को कंप्लीट करती हूँ एंड साइड्स में भी कहीं पर रह ना जाए क्योंकि बाद में अच्छी नहीं लगेगी। सो सारे तरफ से, साइड से, ऊपर से, नीचे से मैंने सभी फ्लावर्स को यहाँ पर मैं कलर्स करूँगी एंड then उसके बाद देखेंगे इसका फाइनल लुक। एंड मैं भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ इसको कंप्लीट करके इसका फाइनल लुक देखने के लिए। एंड जल्दी से यहाँ पर मैं पिंक कलर के ढेर सारे फ्लावर्स बनाऊंगी एंड बहुत ही प्यारा सा ये पिंक कलर बनाया है। एंड then उसके बाद हम ऐड करेंगे colours on these leaves and petals. तो पिंक कलर हमारा जहाँ जहाँ पर चाहिए था वो कंप्लीट हो गया है। Now it's time to add colour on these leaves. तो यहाँ पर मैंने ऐड किए हैं पत्तों के ऊपर कलर्स। तो जल्दी से यहाँ पर मैं करूँगी कंप्लीट इन पत्तों को। एंड then उसके बाद इन मिनी फ्लावर्स, जो छोटे छोटे टिनी टिनी फ्लावर्स हैं, इनको हम कंप्लीट करेंगे। एंड आप भी स्टे ट्यून रहना इसका फाइनल लुक देखने के लिए, क्योंकि बहुत ही अमेजिंग ये Clay art वर्क है एंड बहुत ही प्यारा बना है। सो, जल्दी से यहाँ पर मैं डिफरेंट डिफरेंट कलर्स को यूज़ कर रही हूँ एंड कॉम्बिनेशन भी इन सभी का बहुत ही प्रीटी लग रहा है। सो, जल्दी से हम इसको कंप्लीट करते हैं एंड देखेंगे इन सब का फाइनल लुक। एंड हमारी ये पेंटिंग ऑलमोस्ट कंप्लीट हो ही गई है, बस थोड़ी बहुत और कलरिंग बाकी है इन फूल पत्तों के ऊपर। एंड यहाँ पर मैं जल्दी से करती हूँ कंप्लीट। एंड तब तक आप मुझे बताओ कि आपको ये प्रोसेस मेरा कैसा लग रहा है एंड then उसके बाद बताना कि आपको ये मेरी फुली आर्ट वर्क, ये Clay art वर्क कैसा लगा। वैसे तो मैंने ऑलरेडी भी अपने चैनल के ऊपर बहुत सारी Clay art वर्क्स की हुई है, फ्लोरल आर्ट वर्क भी की है, बट ये वाली बहुत ही यूनिक है एंड फर्स्ट टाइम मैं कर रही हूँ। एंड अब बारी है हमारे लास्ट स्टेप की and that is adding white acrylic colours on these flowers. And यहाँ पर मैं कुछ डिटेलिंग ऐड कर रही हूँ इन फ्लावर्स के ऊपर वाइट कलर से छोटे छोटे फ्लावर्स एंड then उसके बाद अप्लाई करेंगे हमारा last step and that is applying the varnish. तो जल्दी से हमारे इन इन फ्लावर्स को कंप्लीट करते हैं एंड then उसके बाद देखते हैं इसका फाइनल लुक। सो ये हम हमारी पेंटिंग बनकर हो गई है रेडी एंड देन उसके बाद अप्लाई करेंगे कोट वार्निश का। So this is the final look of this painting and अब हम अप्लाई करेंगे कोट वार्निश का। And do let me know in the comment section कि आपको ये मेरी वीडियो, ये मेरा क्ले आर्ट वर्क कैसा लगा। एंड अगर आपको ये मेरी वीडियोस अच्छी लगी, मेरा क्ले आर्ट वर्क अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, शेयर करना, लाइक करना मेरी videos. And this is the final look. मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.